डेरी प्रोड़क्ट बनाने वाली कंपनी कॉलिटी पर CBI ने बैंकों के कंसौर्टियम से 1400 करोर रुपए के फर्जी वाड़े का मामला दर्श किया है। कंपनी पर आरोप है कि उसने फर्जी लेंदेन और रसी दिखाने के साथ साथ गलत बही खाते के जरिए बैंकों से धूका धड़ी की। इस मामले को लेकर CBI ने दिल्ली, यूपी, राजस्थान और हर्याना सहित कंपनी के आठ ठिकानों पर छापे मारे भी की है। भवतोष सिंग हमारे साथ फोन लाइन पर है और ज्यादा जानकारी लेकर भवतोष और क्या बता सकते हैं इस कोरे मामले के बारे में। जो डेरी का बिजनस उसको एक्स्पैनड करना चाहते हैं इसलिए दोरी लिया था लेकिन जैसी यह ललन दिल्लिया गया था और इन लोगों ने जो अपना टर्नोवर 13,000 करोड का दिखायता हूँ अच्छिली 7,000 करोड के आसपास से है कल कम से कम 11 जगाओं पे इंक्लूडिंग डेही में रेट हुए है इसमें सिधान गुपता और जो बाकी प्रमोटर ने कॉलिटी ग्रूप और कमपनी के उनको क्वेशन के लिए बुलाएंगे इस्पूरी की पूरी जान जो है वो फोरेंसिक आडिट रिपोर्ट पे बेस्ट है जो बैंक ओफ इंडिया ने इस के लिए कराया था जिसने साफ ये दिखाई देता है कि इसमें जो कुछ बैंक ओफिशल्स भी इन्वार्ट थे जिन्होंने ना इन्वेंटरी लिस्ट चेक की और उन्होंने कभी भी ये नहीं देखा कि जो ये कंपनी है जो अपना टर्नोवर करीब करीब 13,000 करोड बता रही है उसका आधे से कम टर्नोवर था कंपनी का जी शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए भवतोष